Afghanistan को दुनिया के सबसे रूढ़िवादी देशों में से एक माना जाता है, जहां विवाह पूर्व यौन संबंध न केवल कानून के खिलाफ है, बल्कि गंभीर अपराध माना जाता है, यहां तक कि मौत की सजा भी दी जाती है। इन खतरों के बावजूद कई गैर सरकारी संगठनों ने गरीबी के कारण वेश्यावृत्ति में वृद्धि की सूचना दी है। एपीएमजी हेल्थ का अनुमान है कि 2015 में देश में 12,500 वेश्याएं थीं। निकासी से पहले यहाँ अमेरिकी ठिकानों के आसपास वेश्यालय और वेश्यावृत्ति की खबरें आई हैं। Afghanistan में वेश्यावृत्ति के लिए चीन, ईरान, पाकिस्तान, फिलीपींस, श्रीलंका और ताजिकिस्तान की कई महिलाओं की तस्करी की गई है। बाल वेश्यावृत्ति की भी खबरें आई हैं, यानी लड़कों का भी यौन शोषण किया जाता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ हर काम महिलाओं या लड़कियों की मर्जी से होता है, बल्कि कई बार महिलाओं और छोटी लड़कियों से जबरदस्ती की जाती है। पिछली सरकार में ये सभी काम जोर-शोर से हो रहे थे, लेकिन जब से Taliban ने इस देश की कमान संभाली है, तब से सीमित समय के लिए इन गतिविधियों में भारी कमी आई थी, लेकिन अब ये काम फिर से जोर-शोर से जोर पकड़ रहा है। एक Afghanistan की ज्यादातर आबादी को आर्थिक मदद की जरूरत है, ये लोग गरीबी से जूझ रहे हैं। काबुल के दश्त बारची जिले की चार बच्चों की 30 वर्षीय विधवा मां हावा अपने परिवार को गरीबी से बचाने और दो वक्त की रोटी कमाने के बारे में चिंतित है। उन्होंने अपनी सबसे छोटी बेटी को फेसबुक पर एक लाख अफगानी एक हजार एक सौ डॉलर में बेचने का फैसला किया, जो एक मां के लिए एक बड़ा कदम है। हवा नाम की इस महिला ने कहा कि मैंने टीवी पर खबर सुनी कि लोग अपने बच्चों को बेच रहे हैं। एक सप्ताह से अधिक समय बीत चुका है और हमारे पास खाने पीने के लिए पैसे नहीं हैं। तभी मैंने अपनी सबसे छोटी बेटी को बेचने का फैसला किया। हवा ने कहा, मैंने टीवी पर खबर सुनी कि लोग अपने बच्चों को बेच रहे हैं, इसलिए मैंने अपनी बेटी को भी बेचने का फैसला किया है।